बिलासपुर गांव में एक सरकटी चुड़ैल का साया था। वहां के लोग उस चुड़ैल से बहुत डरते थे। रात होते ही गांव के सभी लोग अपने अपने घर के अंदर चले जाते थे।
अरे नीलम, जल्दी से ये दीपक बुझा दो, उस चुड़ैल का आने का समय हो गया है। कहीं उसने हमारे घर में रोशनी देख ली तो कहीं वो यहाँ ना आ जाए। जल्दी जाओ और पूरे घर में अंधेरा कर दो।
फिर नीलम भाग कर जाती है और पूरे घर के दीपक बुझा देती है और वे दोनों अपनी खिड़की से छुप छुप कर उस चुड़ैल को देखने लगते हैं। तभी उन्हें दूर से एक सिर कटी चुड़ैल आती हुई दिखाई देती है। उस चुड़ैल का सिर कटा होता है और उसने अपना कटा हुआ सर अपने हाथ में पकड़ा होता है। फिर वे कमलेश के घर के सामने से गुजरती है। वे दोनों बहुत ज्यादा डर जाते हैं और चुड़ैल आगे निकल जाती है।
शुक्र है भगवान का, आज तो बाल बाल बच गए।
फिर अगले दिन सुबह होने पर,
अरे भाई कमलेश, तुमने कल रात सरकटी चुड़ैल को देखा? हाँ भाई, कल तो मैं बाल बाल बच गया। वो चुड़ैल बिल्कुल मेरे घर के आगे से ही निकली थी। ये तो शुक्र है भगवान का कि उसने मुझे देखा नहीं।
कमलेश भाई, मुझे एक बात समझ में नहीं आई, चुड़ैल का सिर कटा हुआ क्यों है?
अरे तुम्हें नहीं पता क्या? मेरे पिताजी ने मुझे इसके बारे में बताया था। बहुत समय पहले ये चुड़ैल का सिर कटा हुआ नहीं था। वो रोज रात को गांव में आती थी और किसी न किसी को अपने साथ ले जाती थी। फिर एक दिन चुड़ैल की दहशत से तंग आकर सब गांव वालों ने उस पर हमला कर दिया और उसका सर काट दिया था।
फिर क्या हुआ भाई, क्या वो चुड़ैल मर गई?
हाँ, गांव वालों ने उसके दो टुकड़े करके उसे जंगल में ही दफना दिया था।
तो फिर ये सिर कटी चुड़ैल वापस कैसे आ गई?
कुछ समय पहले चोर डाकू जंगल में अपना खजाना छुपाने के लिए खुदाई कर रहे थे। तभी उन्होंने खुदाई करते करते इस चुड़ैल के सिर को आजाद कर दिया था। अरे मर गया रे, ये क्या चीज है? ये हमने क्या कर दिया? ये सर कहाँ से निकल कर आ गया?
अरे भाई, इसका धड़ तो है ही नहीं, ये तो कोई चुड़ैल लगती है।
अरे मर गया रे, भागो यहाँ से, नहीं तो ये हमें कच्चा ही खा जाएगी।
अरे भागते कहाँ हो मूर्खो, वहीं के वहीं रुक जाओ, नहीं तो तुम्हारा खून पी जाऊंगी।
चुड़ैल जी, हमें माफ कर दो, हम आपकी नींद खराब करने यहाँ नहीं आए थे। हम तो बस अपनी जमा पूंजी को यहाँ जंगल में छुपाने के लिए आए थे। गलती से आप बाहर निकल आई, कृपया करके हमें जाने दें।
मैं तुम्हें एक ही शर्त पर जाने दूंगी, तुम्हें मेरा एक काम करना होगा।
हमें आपकी सारी शर्तें मंजूर हैं, आप जो कहेंगे हम वो करेंगे, बस आप हमारी जान बख्श दें।
कुछ साल पहले इन गांव वालों ने धोखे से मेरा सिर मेरे शरीर से अलग कर दिया था और यहीं पास में दफन कर दिया था। तुमने मेरा सिर तो आजाद कर दिया, लेकिन मेरा धड़ अभी भी यहीं कहीं दफन है। तुम्हें मेरा धड़ खोद कर निकालना होगा, तभी मैं तुम्हें यहाँ से जाने दूंगी।
ठीक है, हमें मंजूर है, हम अभी आपका धड़ खोद कर निकाल देते हैं।
फिर वो सारे डाकू उस चुड़ैल का धड़ ढूंढना शुरू कर देते हैं। कुछ समय खुदाई करने पर उन्हें उस चुड़ैल का धड़ भी मिल जाता है। फिर धड़ चलकर अपने कटे हुए सर के पास पहुंच जाता है। फिर चुड़ैल अपने सिर को अपने धड़ से जोड़ने की कोशिश करती है, लेकिन जैसे ही वो अपना सिर अपने धड़ पर रखती है, उसका सिर नीचे गिर जाता है। वो फिर से कोशिश करती है, लेकिन फिर से उसका सिर नीचे गिर जाता है।
अरे ये क्या, मेरा सिर तो वापस मेरे धड़ से जुड़ ही नहीं रहा, अब मैं क्या करूं?
चुड़ैल जी, हमने आपका काम पूरा कर दिया, कृपया करके अब हमें जाने दें।
इतना बोलकर वो सारे चोर डाकू वहां से दुम दबाकर भाग जाते हैं।
उस दिन से ही उस चुड़ैल का नाम सिरकटी चुड़ैल हो गया और वो रोज अपने शिकार की तलाश में गांव में आती है।
लेकिन भाई कमलेश, हम कब तक इस चुड़ैल का आतंक सहते रहेंगे? हम सब गांव वालों को मिलकर कुछ ना कुछ करना होगा।
तुम सही कहते हो सूरज, हम अभी सरपंच के पास चलते हैं, वही कोई ना कोई रास्ता निकालेंगे। सरपंच जी, आपको तो पता ही है इस सरकटी चुड़ैल के आतंक के बारे में। मुझे लगता है अब वक्त आ गया है हम सबको मिलकर इस सिर कटी चुड़ैल का सामना करना ही होगा, नहीं तो हमारे बच्चे दिन में भी घर से बाहर निकलने में डरने लगेंगे।
तुम सही कहते हो कमलेश, लेकिन हम उस चुड़ैल का सामना कैसे करें? हमें इस चुड़ैल से निपटने के लिए किसी तपस्वी साधु की मदद की आवश्यकता पड़ेगी। मैंने एक तपस्वी को जंगल में तपस्या करते हुए देखा है, क्यों ना हम सब मिलकर उनसे मदद मांगने चले? तुम सही कहते हो सूरज, हम सब अभी उनसे मदद मांगने चलते हैं।
फिर वो सब जंगल की तरफ तपस्वी साधु की तलाश में निकल पड़ते हैं। कुछ देर चलने पर शाम हो जाती है, काफी अंधेरा हो जाता है और डरावनी डरावनी आवाजें आने लगती है।
सरपंच जी, हमें जल्दी से उन तपस्वी बाबा को ढूंढना होगा, नहीं तो वो चुड़ैल हमें जरूर ढूंढ लेगी।
दूसरी तरफ कमलेश का बेटा अपनी माँ से कहता है,
माँ अंधेरा हो गया, लेकिन बाबा अभी तक घर क्यों नहीं आए?
पता नहीं बेटा, तेरे बाबा रोज अंधेरा होने से पहले घर आ जाते थे, पता नहीं आज क्यों नहीं आए।
फिर वे दोनों भी हाथ में मशाल लिए जंगल की ओर चलते हैं। वहीं दूसरी तरफ वे सब डरते डरते तपस्वी साधु की तलाश में जंगल में आगे बढ़ते जाते हैं। तभी अचानक चुड़ैल उनके सामने आकर खड़ी हो जाती है।
अरे मर गए रे, वो देखो सामने क्या है।
ये तो वही सरकटी चुड़ैल है। हे भगवान, मुझे बचा लो, अब मेरा क्या होगा? चुड़ैल जी, ये सरपंच हम में से सबसे मोटा ताजा है, आप इसे खा लो और हमें जाने दो। तेरा दिमाग खराब हो गया है क्या, जो मुझे बलि का बकरा बना रहा है? <laughs> मैं तुम सबको खा जाऊंगी, मैं बहुत दिनों से भूखी हूँ, किसी को नहीं छोड़ूंगी।
अरे भागो रे, ये तो सबको खाने की बात कर रही है। सब अपनी अपनी जान बचाकर भागो।
फिर भागते भागते वो लोग गुफा के अंदर घुस जाते हैं।
अरे बच गए रे, बाल बाल बच गए। लगता है उस चुड़ैल ने हमें गुफा के अंदर आते हुए नहीं देखा। चलो गुफा के और अंदर चलते हैं।
फिर वो सब गुफा के अंदर बढ़ने लगते हैं। उन्हें उसी गुफा के अंदर साधु महाराज दिख जाते हैं।
हे साधु महाराज, हमें आपकी मदद की आवश्यकता है। तुम सब कौन हो और तुम सब इतने घबराए हुए क्यों हो?
हे साधु महाराज, हम जिस गांव से आए हैं उस गांव के ऊपर सरकटी चुड़ैल का साया है। हम उस चुड़ैल से मुक्ति पाने के लिए आपके पास आए हैं। अब आप ही हमें कोई रास्ता दिखाएं जिससे हम उस चुड़ैल का सामना कर सके।
मैं जानता हूँ उस सरकटी चुड़ैल के बारे में। पहले गांव वालों ने उसके दो टुकड़े करके उसे दफन कर दिया था, लेकिन वो उसकी जान नहीं ले पाए क्योंकि वो चुड़ैल शापित है। तुम चाह कर भी उसे मार नहीं सकते।
साधु महाराज, अगर हम उसे मार नहीं सकते तो कोई और उपाय बताइए जिससे हमें उस चुड़ैल से छुटकारा मिल सके।
वो चुड़ैल अपना सर लेकर घूम रही है। अगर कोई पवित्र आत्मा उसका सर उसके धड़ से जोड़ दे तो वो श्राप मुक्त हो जाएगी, तभी उसे इस श्राप से मुक्ति मिल पाएगी। लेकिन साधु बाबा, अब हम पवित्र आत्मा को कहाँ से ढूंढें? पवित्र आत्मा हर उस शख्स में वास करती है जिसने कभी किसी के साथ छल कपट ना किया हो और जिंदगी में कोई गलत काम ना किया हो। साधु बाबा, मुझे नहीं लगता हमारे पूरे गांव में ऐसा कोई व्यक्ति होगा जिसने कभी झूठ ना बोला हो या कोई छल कपट ना किया हो।
अरे भाई कमलेश, क्या मैं तुम्हें दिखाई नहीं दे रहा? मुझे लगता है मेरी आत्मा पवित्र है। भाई सूरज, जब चुड़ैल को मुझे खाने के लिए बोल रहे थे तब तुम्हारी पवित्र आत्मा कहाँ चली गई थी? हमें कोशिश तो करनी ही होगी, वरना हमें इस चुड़ैल से कभी मुक्ति नहीं मिल पाएगी।
चलो फिर देर किस बात की, अभी चलकर उस चुड़ैल का सामना करते हैं।
फिर वो सब गुफा से बाहर निकलते हैं।
कमलेश, तुम चुड़ैल को पुकारो, मैं उस पेड़ के पीछे जाकर छुप जाता हूँ। वो जैसे ही तुम्हारे सामने आएगी, मैं पीछे से जाकर उसका सिर उसे छीनकर उसके धड़ पर रख दूंगा।
फिर सूरज भाग कर जाता है और पेड़ के पीछे छुप जाता है।
चुड़ैल, कहाँ हो तुम? देखो हम तुम्हारा ही इंतजार में यहाँ खड़े हैं। अगर हिम्मत है तो हमारे सामने आकर दिखाओ।
तभी चुड़ैल वहां पहुंच जाती है। वे सब लोग डर जाते हैं। तभी सूरज पीछे से आता है और चुड़ैल का सर उसके हाथों से छुड़ाकर उसके धड़ पर रख देता है, लेकिन सर वापस जमीन पर गिर जाता है।
कौन है तू? तेरी इतनी हिम्मत? अरे मर गया रे, भागो! मैंने तो पहले ही कहा था कि इसकी आत्मा पवित्र नहीं है।
अब क्या करें? मुझे लगता है अब आपको जाना चाहिए।
नहीं नहीं, मैं नहीं जाऊंगा।
तभी वो चुड़ैल उन पर हमला कर देती है। कमलेश गिर जाता है और चुड़ैल अपने हाथों से कमलेश पर हमला करने वाली होती ही है कि तभी पीछे से उसका बेटा आता है।
और चुड़ैल का सर उसके धड़ पर रख देता है और इस बार उसका सर जमीन पर नहीं गिरता। जैसे ही उसका सर शरीर से जुड़ता है, वो चुड़ैल श्राप मुक्त हो जाती है और एक औरत का रूप ले लेती है।
मुझे श्राप से मुक्त करने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।
लोग सही कहते हैं, बच्चे सच में भगवान का ही रूप होते हैं।
स्वर्गवासी माँ का जादुई शादी का जोड़ा। श्रुति नाम की लड़की कुंजपुर गांव में अपनी सौतेली माँ, सौतेली बहन और अपने पिता के साथ रहती थी। उसके पिता मोहनलाल ने अपनी बेटी श्रुति के लिए ही मंजू नाम की औरत से दूसरी शादी की थी ताकि वो उसकी बेटी का अच्छे से लालन पालन कर सके। परंतु मंजू एक बहुत ही दुष्ट और अत्याचारी औरत थी। वो वक्त के साथ मोहनलाल के दिमाग में श्रुति के लिए जहर घोलती रही। अब श्रुति को सौतेली माँ और अपने सगे पिता का भी अत्याचार सहना पड़ता है। इतना जुल्म सहते सहते एक दिन श्रुति बीमार पड़ जाती है। वो कड़कड़ाती ठंड में जमीन पर चटाई बिछाकर सो रही थी।
माँ, तुम मुझे छोड़कर क्यों चली गई माँ? आप प्लीज मत जाओ ना मुझे छोड़कर, रुक जाओ ना माँ।
श्रुति नींद में ये सारी चीजें बड़बड़ा रही थी, तभी अचानक उसकी आंख खुल जाती है।
हे भगवान, फिर से वही सपना। आखिर उस अंधेरे में ऐसी कौन सी चीज चमक रही थी? मुझे बार बार एक ही सपना क्यों आता है?
ऐसे ही सुबह हो जाती है, तभी उसकी सौतेली माँ मंजू चिल्लाते हुए आती है। अरे ओ महारानी, जल्दी से ये बोरिया बिस्तर समेट और हमारे लिए नाश्ता बना।
ठीक है माँ, मैं अभी बनाती हूँ।
श्रुति बीमार हालत में उठकर सभी के लिए चाय नाश्ता तैयार करती है।
ये लीजिए पिताजी आपकी चाय।
कितनी बार कहा है कि तू मुझे पिताजी कहकर मत बुलाया कर, तेरी बुद्धि में ये बात बैठती क्यों नहीं है?
माफ कर दीजिए पिताजी, आगे से ध्यान रखूंगी।
इतना कहकर श्रुति किचन में काम करने चली जाती है। तभी उनके घर में गांव का एक आदमी आता है और श्रुति के पिता मोहनलाल से कहता है,
अरे जयराम जी की मोहन भाई, कैसा है तू? अरे ठीक हूँ भाई, तू बता यहाँ कैसे आना हुआ? भाई एक रिश्ता है मेरी नजर में श्रुति बिटिया के लिए। लड़के वाले को दान दहेज में एक रुपया भी नहीं चाहिए, बस लड़के की पहली पत्नी की मौत हो गई है, इसलिए वो दूसरी शादी करना चाह रहे हैं। अब लड़का विधुर है तो जाहिर सी बात है उसकी थोड़ी एज भी होगी। लड़का यही कुछ चालीस पैंतालीस साल का है।
ये सुनकर मोहनलाल थोड़ा संकोच में पड़ जाता है। तभी मंजू कहती है, अरे इसमें इतना क्या सोच विचार करना, लड़का लड़की से उम्र में बड़ा ही होता है। हमें ये रिश्ता मंजूर है भाई साहब। आप उन्हें कहो कि बारात लेकर घर आए और इस मनहूस को यहाँ से लेकर जाए।
इस तरह 18 साल की श्रुति की शादी उसकी उम्र से दुगने से ज्यादा इंसान के साथ तय हो जाती है और इसी बीच कुछ दिनों के अंदर श्रुति की सौतेली बहन कंचन की भी शादी एक बहुत अच्छे और बड़े घर में तय हो जाती है।
अरे मेरी सौतेली बहन, अपनी बहन को मुबारकबाद नहीं दोगी? तेरी बहन की भी शादी पक्की हो गई है, बस फर्क इतना है कि तुम एक बूढ़े की बीवी बनोगी और मैं एक सुंदर से राजकुमार की बीवी बनूंगी। सच बताऊं, तुम्हारी जिंदगी बिल्कुल जहन्नुम है। ना तुम्हें कभी परिवार का प्यार मिला और ना तुम्हें पति का प्यार मिलेगा। <laughs> किस्मत तो मेरी है, मुझे भरपूर परिवार वालों का प्यार भी मिला और अब अपने पति का भी मिलेगा।
इतना कहकर कंचन वहां से चली जाती है। ये सारी बातें सुनकर श्रुति को बहुत बुरा लगता है। ऐसे ही दिन बीतते हैं। मंजू और मोहनलाल अपनी बेटी कंचन की शादी की खरीदारी में लग जाते हैं और उसके लिए एक बहुत ही प्यारा सा लहंगा खरीदते हैं। कंचन वो लहंगा लेकर श्रुति को दिखाने आती है।
ये देखो श्रुति, मेरी शादी का जोड़ा। अरे वाह कंचन, तुम्हारी शादी का जोड़ा तो बहुत ही सुंदर है। वो तो होगा ही, मेरा लहंगा लाखों का जो है।
कंचन अपना लहंगा श्रुति को दिखा ही रही थी कि तभी वहाँ मंजू आ जाती है और कहती है, अरे कंचन, बावली हो गई है क्या? देख तो ये मनहूस कैसे ललचाई नजरों से तेरा लहंगा देख रही है। ए सुन मनहूस लड़की, आज शाम से मेरी बेटी कंचन की शादी की रस्में शुरू हो रही है। अपने मनहूस कदम कमरे से बाहर मत निकालना और हाँ, अपनी शादी के जोड़े का जुगाड़ तो खुद से कर लेना। हमने तेरे लिए कोई शॉपिंग नहीं की है। चल कंचन। पूरे घर में शादी की तैयारियां शुरू हो जाती है। इसी बीच श्रुति सोचती है,
अरे कुछ दिनों बाद मेरी भी शादी है और मेरे पास तो अभी तक मेरी शादी का जोड़ा ही नहीं है। क्या करूं? एक काम करती हूँ, माँ के संदूक में देखती हूँ, उनका शादी का जोड़ा पहन लेती हूँ।
इतना सोचकर श्रुति जल्दी से अपनी माँ का संदूक खोलती है। उस संदूक में मेहरून कलर का बहुत ही सुंदर सा उसकी माँ के शादी का जोड़ा रखा हुआ था, जिसे देखकर श्रुति बहुत खुश हो जाती है।
अरे वाह, ये लहंगा कितना प्यारा है। माँ इस लहंगे में कितनी सुंदर लग रही होंगी। अभी माँ नहीं है तो क्या हुआ, माँ का लहंगा तो है ना। समझ लूंगी इस लहंगे के तौर पर माँ ने मुझे आशीर्वाद दिया है। अब मैं अपनी शादी वाले दिन इसी लहंगे को पहनूंगी।
ऐसी ही कंचन की शादी हो जाती है और वो घर से विदा हो जाती है। फिर कुछ दिनों बाद श्रुति की शादी आ जाती है। श्रुति अपनी माँ के लहंगे को पहनकर तैयार हो जाती है और शीशे में देखते हुए अपनी माँ को याद करते हुए कहती है,
देखो माँ, आपकी बेटी आपकी शादी का जोड़ा पहनकर दुल्हन बन गई। बताओगी नहीं क्या इस शादी के जोड़े में आपकी बेटी कैसी लग रही है?
श्रुति के आंखों में बेबसी के आंसू थे। उसकी आंखों के सामने उसके सौतेली माँ, बहन और पिता का बुरा बर्ताव उभर पड़ता है और बरसों बाद श्रुति अपने बारे में कुछ सोचती है।
ये बाजे और गाने की गूंज मुझे बार बार एहसास दिला रही है कि ये अपने मुझे दलदल में धकेल रहे हैं। अब और मैं अपनी जिंदगी न्यौछावर नहीं कर सकती, बस बहुत हुआ।
श्रुति अपने बारे में कुछ सोचकर घर से भाग जाती है और अपने नए सफर की तरफ निकल पड़ती है। श्रुति भागते भागते रात के अंधेरे में एक सुनसान सड़क पर आ पहुंचती है। सुनसान सड़क पर भागते हुए उसे कुछ खनकने की आवाज सुनाई देती है।
अरे मेरे पीछे कोई आ रहा है क्या? ये खनकने की आवाज कहाँ से आ रही है?
श्रुति पीछे मुड़कर देखती है तो पूरे सड़क पर सोने के सिक्के गिरे होते हैं और उसके लहंगे में से एक बहुत ही तेज चमकदार रोशनी निकल रही होती है। यह सब देखकर श्रुति चौंक जाती है। तभी चमकदार रोशनी में उसकी स्वर्गवासी माँ प्रकट होती है और वो श्रुति से कहती है, श्रुति बेटी डरो मत, ये मेरा कमाल है। तुम्हें याद है हमेशा तुम्हें एक सपना आया करता था। मैं तुम्हें उस सपने के जरिए इसी जादुई लहंगे के बारे में बताया करती थी। ये जादुई लहंगा तुम्हारी हर जरूरत को पूरा करेगा। तुमने उस घर से भागकर बहुत ही सही फैसला लिया है मेरी बेटी। इस जादुई लहंगे के जरिए तुम अपनी नई जिंदगी की शुरुआत करो। अलविदा बेटी। श्रुति अपनी माँ को देखकर बहुत खुश होती है। वो सुबह होने पर सोने के सिक्के को बटोर कर सुनार के पास बेचकर गांव से शहर आ पहुंचती है और वहीं पर अपने लिए एक घर लेकर उस घर में रहने लगती है और उस जादुई लहंगे से अपनी जरूरतों की चीजें मांगकर अपना घर चलाने लगती है।
हे मेरी माँ के जादुई लहंगे, मुझे घर में राशन डलवाना है, उसके लिए क्या तुम मुझे पैसे दे सकते हो?
श्रुति के इतना बोलते ही लहंगे में तेज चमकदार रोशनी होती है और वहां पर ढेर सारे पैसे प्रकट हो जाते हैं।
शुक्रिया जादुई लहंगे।
श्रुति उन पैसों से घर में राशन पानी डलवा लेती है। ऐसे ही समय बीतता है। फिर एक दिन श्रुति उस लहंगे से बोलती है,
शुक्रिया मेरे जादुई लहंगे, तुमने मुझे उस दुख भरी जिंदगी से बाहर निकालकर जीना सिखाया। अब मैंने अपने लिए तुम्हारा बहुत इस्तेमाल कर लिया है। अब मैं गरीब लाचार लोगों की मदद करना चाहती हूँ, जिसके लिए मुझे तुम्हारे साथ और सहयोग की जरूरत है। मुझे सोने के सिक्के दो।
श्रुति के इतना कहते ही जादुई लहंगे में से बहुत सारे सोने के सिक्के निकलते हैं, जिसे लेकर श्रुति लाचार लोगों की मदद करने के लिए निकल पड़ती है। तभी उसे नदी किनारे दुल्हन के जोड़े में सजी एक लड़की रोते हुए दिखाई देती है। उसे देखकर श्रुति उसके पास जाकर कहती है,
अरे तुम इस तरह दुल्हन के लिबास में यहाँ बैठकर रो क्यों रही हो?
रो नहीं तो क्या करूं, मुझे अब नहीं जीना, मैं मर जाना चाहती हूँ।
लेकिन क्यों?
<laughs> मैं जीना नहीं चाहती। मेरे गरीब पिताजी ने पाई पाई जोड़कर उनकी मांग को पूरा किया, मगर अब वो लोग एक लाख रुपए की रकम और बढ़ा दिए। अब तुम ही बताओ, एक झटके में मेरे गरीब पिताजी इतने सारे पैसे कहाँ से लाएंगे?
अच्छा ये बात है, पर तुम चिंता मत करो, मैं तुम्हारी मदद करूंगी। ये लो, ये कुछ सोने के सिक्के हैं, इसे तुम रखो और अपना घर बसाओ।
वो लड़की श्रुति का शुक्रिया बोलकर वहाँ से चली जाती है। श्रुति बिना रुके लाचार गरीब लोगों की मदद करती रही। तभी एक दिन अर्जुन नाम का लड़का श्रुति के घर आया। उसे देखकर श्रुति बोली,
जी कहिए, किससे मिलना है आपको?
मेरा नाम अर्जुन है और मैं इस शहर के सबसे बड़े बिजनेसमैन का बेटा हूँ। जब मुझे तुम्हारे बारे में पता चला कि तुम इस शहर के गरीब और बेसहारा लोगों की मदद कर रही हो, तो मैं तुम्हारी तरफ खिंचा चला आया। तुमने कितनी लड़कियों का घर बसाया। मुझे हमेशा से अपने लिए किसी ऐसी ही लड़की की तलाश थी। मैं आपसे शादी की बात करने के लिए आया हूँ श्रुति जी, क्या आप मुझसे शादी करना चाहेंगी?
ये सुनकर श्रुति की आंखों में आंसू आ जाते हैं। शायद ये उसके अच्छे कर्मों का फल था जो आज उसके अंधियारे जीवन में अर्जुन जुगनू बनकर आया था। श्रुति फौरन शादी के लिए हाँ कर देती है और फिर कुछ ही दिनों बाद अर्जुन बैंड बाजा बारात लेकर श्रुति के घर पहुंचता है और उसे अपनी दुल्हन बनाकर अपने घर ले जाता है और श्रुति अर्जुन के साथ खुशी-खुशी रहने लगती है।